YouTube marketing course के इस वीडियो में आज हम जानेंगे कोपा लॉ के बारे में। दोस्तों, YouTube में अगर आप हैं एज ए यूट्यूबर या प्लान कर रहे हैं अपना YouTube channel क्रिएट करने की, तो कोपा ये जो यूएस के द्वारा इम्पोज्ड लॉ है, इसके बारे में जानकारी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मुझे लगता है कि अब तक शायद ज़्यादातर लोगों को शायद पता लग गया होगा कि कोपा लॉ है क्या, बट आज भी मैं श्योर हूँ कि 90% से ज़्यादा लोग इसकी एग्जैक्ट बेनिफिट्स, इसके एडवांटेजेस, इसके डिसएडवांटेजेस के बारे में शायद नहीं जानते होंगे और एग्जैक्टली ये लॉ क्यों बना, किस वजह से काम करता है और क्या ये आपके चैनल को बंद करा सकता है, क्या ये आपको लॉस दे सकता है, क्या आपकी इनकम को कम कर सकता है, और ऐसे बहुत सारे सवाल आज आपको उनके जवाब मिलने वाले हैं। उसके साथ साथ आप इसको कैसे अपने बेनिफिट के लिए यूज़ करना और कौन सी गलतियां नहीं करनी वो भी आप जानोगे। तो दोस्तों, अगर आज तक आपको इस यूएस के कोपा लॉ के बारे में नहीं पता है तो ये वीडियो आप ज़रूर पूरी देखना, because ये सिर्फ यूट्यूब क्रिएटर्स के लिए नहीं है, ये उन सब ऑनलाइन क्रिएटर्स के लिए हैं जो कंटेंट क्रिएट करते हैं बच्चों के लिए या नहीं करते। तो किस तरीके से ये आज आपको फ़ायदा देगा, वीडियो अंत तक इसको देखना और इससे आपको 100% बेनिफिट होगा, ये मेरा आपसे प्रॉमिस है, क्योंकि डिटेल्ड में एक्सप्लेन करा है, बहुत अच्छे से समझाया है इस लॉ के बारे में। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ जो यूट्यूब मार्केटिंग का कोर्स है, इसी की तरह हमारे चैनल में 1300 से ज़्यादा वीडियोस हैं, वो भी लेटेस्ट कंटेंट के संग 50 से ज़्यादा डिजिटल मार्केटिंग के फ्री कोर्सेज हैं, तो वो तो आप सीख ही सकते हैं और आने वाले सालों के अंदर हज़ारों वीडियोस, पचासियों कई सौ नए कोर्सेज आएंगे। तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप कुछ मिस ना करें और आपको टाइम पे नोटिफिकेशन आते रहें।
Digital marketing services, coaching, consultancy लेने के लिए वेबसाइट marketingfundas.com पे आप जा सकते हो या कॉल कर सकते हो।
What should be choose for made for kids और नॉट. आप कभी भी यूट्यूब वीडियो अपलोड करोगे या आपके चैनल पे आप देखोगे कि ये वीडियो बच्चों के लिए बनी है या नहीं बनी, आपके पास दो ऑप्शंस आते ही आते हैं, ठीक है। तो आज ये वीडियो आपको सारे डाउट क्लियर करेगी। तो पहले हम समझेंगे इस अंडरस्टैंडिंग को, पहले आपको हम ये समझाएंगे ये जो कोपा, ये जो ये जो कोपा का लॉ है ये है क्या। पहले लॉ के बारे में समझते हैं, फिर उसके बाद एडवांटेज डिसएडवांटेज वो सारी चीज़ें समझेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों हम आपको सेटिंग्स भी बताएंगे, कोपा जो लॉ की जो लॉ समझाने के बाद कैसे आप अपने चैनल में जाके सेटिंग्स को कर सकते हो वो भी हम आपको इस वीडियो में समझाने वाले हैं। अब यहाँ पर सब पहले सबसे पहले समझते हैं कि ये कोपा लॉ है क्या? <clears throat> तो इसकी फुल फॉर्म क्या है कोपा की? Children's online privacy protection act. तो ये इसको कहते हैं COPPA, children's online privacy protection act. अब ये जो एक्ट है ये 1998 का एक्ट है, कोई नया एक्ट नहीं है, बहुत पुराना एक्ट है, ठीक है। और ये यूनाइटेड, ये जो है एक्ट है ये यूनाइटेड स्टेट्स फेडरल लॉ के द्वारा है। और इसको क्यों बनाया गया? ताकि जो यंग बच्चे हैं, जो तेरह साल तेरह साल या उससे छोटी उम्र के बच्चे हैं, क्योंकि इंटरनेट पे हर तरीके का कंटेंट है, अच्छा बुरा, तो उन बच्चों को उस तरीके के कंटेंट से बचाना जो उनके लिए हार्मफुल है, उस चीज़ के लिए बेसिकली यूएस की गवर्नमेंट ने यूएस चिल्ड्रंस के लिए ये लॉ बनाया, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कुछ और इन्फॉर्मेशन इस लॉ से रिलेटेड। तो दोस्तों ये जो लॉ है ये यूएस चिल्ड्रन पे अप्लाई होता है, ठीक है। इंडियन चिल्ड्रन या किसी और देश के बच्चों पे अप्लाई नहीं होता, मैं यूएस चिल्ड्रन पे अप्लाई होता है because ये यूएस गवर्नमेंट का लॉ है, ठीक है। मगर जो बच्चे तेरह साल तक के हैं या उससे छोटे हैं उनके लिए है, उनसे ऊपर के बच्चों के लिए नहीं है। और इसको मैनेज कौन करता है? फेडरल ट्रेड कमीशन एफटीसी इसको मैनेज करती है इस लॉ को, ठीक है। और इसको एनफोर्स करती है कि ज़्यादा से ज़्यादा ये अप्लाई हो और इसको जो कंपनीज हैं, इंटरनेट कंपनीज है, इसको फॉलो करें। अब हम बात करते हैं दोस्तों कि ये सिर्फ यूट्यूबर्स के लिए नहीं है, जबकि ये हर ऑनलाइन क्रिएटर के लिए है। चाहे वो YouTube चैनल पे आप कंटेंट डाल रहे हैं, अपलोड कर रहे हैं, चाहे किसी और प्लेटफॉर्म पे डाल रहे हैं, ये हर क्रिएटर के लिए है। ये यूएस गवर्नमेंट ने हर क्रिएटर, हर यू, हर क्रिएटर के लिए बनाया है जो ऑनलाइन कंटेंट डालता है, ना कि सिर्फ यूट्यूब क्रिएटर्स के लिए। तो ये क्लैरिटी होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब यहाँ पर अगर आप इसको फॉलो नहीं करते तो यूट्यूब आपका जो चैनल है, जो आपका चैनल है उसको बैन कर सकता है, मतलब बैन, आपका चैनल बैन हो सकता है, तो आपको इसको सीरियसली लेना पड़ेगा। अब हम बात करते हैं लीगल एक्शन, ठीक है, लिया जा सकता है अगर आपकी कोई वीडियो वॉयलेट करती है कोपा की गाइडलाइंस को। मान लीजिए आपकी सारी वीडियोस हैं, कोई पर्टिकुलर वीडियो आपकी आ, उसकी गाइडलाइंस को वॉयलेट कर रही है, तो उसको भी हटाया जा सकता है, उसके ऊपर भी लीगल एक्शन तक लिया जा सकता है। अब हम बात करते हैं कि why does YouTube caution its content creators about COPPA. क्यों यूट्यूब इतना ज़्यादा एकदम से 2019 के अंदर के आपको इसको अप्लाई करना पड़ेगा, हर क्रिएटर्स के लिए मैंडेटरी कर दिया गया, क्यों इतना ज़्यादा एग्रेसिव हो गया इसको, इसको अप्लाई करने के लिए? क्योंकि दोस्तों जब कोपा का लॉ तो काफ़ी पहले से था, बट यूट्यूब ने और ऐसे अलग अलग और भी प्लेटफॉर्म से उन्होंने उसको सीरियस लिया नहीं था। तो जो गवर्नमेंट है यूएस की, उन्होंने फाइन लगाया 170 मिलियन यूएसडी का। 170 मिलियन यूएसडी का फाइन जब यूट्यूब पे लगा तब यूट्यूब को इसको अप्लाई करवाना पड़ा, ठीक है। तो यू, यू, जो यूएस की गवर्नमेंट है वो सख्त हो गई थी। अब हम बात करते हैं यहाँ पर दोस्तों, how to decide which content is for kids और नॉट, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग था, बहुत ज़्यादा सवाल उठे थे, हर किसी ने सवाल पूछा था कि हम कैसे डिसाइड करेंगे ये कंटेंट बच्चों के लिए है या ये वाला कंटेंट बच्चों के लिए सही है नहीं है। तो यहाँ पर children are the primary audience of the video, सबसे पहला जो सवाल है ये आप अपने आप से खुद जानते हो, और वो जो क्रिएटर जो कंटेंट बना रहा है, चाहे आप हैं कोई भी क्रिएटर जो कंटेंट बना रहा है, उसको पता है कि क्या जो बच्चे तेरह साल या उससे छोटी उम्र के हैं, क्या वो मेन उनके लिए वो कंटेंट बनाया जा रहा है, तो आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि हाँ आपका coppa act के अंडर आता है, ठीक है। तो इस बात को तो क्रिएटर खुद जानते हैं। अब दोस्तों हो सकता है किसी वीडियो का या उनकी जो वीडियोस जो क्रिएटर्स बनाते हैं उनका जो प्राइमरी ऑडियंस है वो तेरह साल या उससे छोटे बच्चे ना हों, बट ज़रूरी नहीं प्राइमरी, बट हो सकते हैं ऑडियंस हो, वो देखते हो उस तरीके की वीडियो को, तो वो तब भी उस कंडीशन में भी वो जो वीडियो है वहाँ पर आपको मेंशन करना पड़ेगा कि हाँ ये बच्चों के लिए है, भले वो प्राइमरी ऑडियंस नहीं है मगर फिर भी वो वीडियो बच्चे देख सकते हैं और उसके अंदर बहुत सारे characters, activities, game, song, stories, ठीक है, जो कि बच्चों की सोच को और इन सब चीज़ों को रिफ्लेक्ट कर सकते हैं, इफेक्ट कर सकते हैं। तो इसलिए वो वीडियो का कंटेंट भी आपका made for kids में ही आएगा, ठीक है, चाहे वो एग्जैक्टली उनके लिए बना है चाहे इनडायरेक्टली, मगर वो बच्चों की अगर उसको रिफ्लेक्ट कर रहा है एज ग्रुप को तो उसमें आएगा। तो ये आप सोच लीजिएगा अगर आप वैसा कंटेंट बनाते हैं तो। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की कि अब जो कौन, कौन सा कंटेंट है जो बच्चों के लिए नहीं है, वो बहुत वो ज़्यादा सिंपल है जानना कि जहाँ पर कंटेंट में कोई सेक्सुअल थीम्स, वॉयलेंस, ठीक है, आपका कोई मैच्योर कंटेंट, ठीक है, जो यंग ऑडियंस के लिए है ही नहीं, जो एडल्ट ऑडियंस के लिए, मैच्योर ऑडियंस के लिए है, तो ऑब्वियसली वो it is not made for kids he indicate होगा, वो वहाँ पर आप मेंशन कर सकते हो। एज रिस्ट्रिक्टेड, बहुत सारी ऐसी वीडियोज़ हैं जहाँ पर क्लियर आ जाता है कि ये इस एज ग्रुप के लिए है, तो वो वाली वीडियोस उन, उस एज ग्रुप के लिए नहीं है, coppa act में नहीं आती। और यहाँ पर a video that looks good to watch but can provoke, मगर ऐसी कोई वीडियो जो लग तो रही है कि हाँ बच्चों को के लिए नहीं बनी है, बट वो बच्चों की भावनाओं को एकदम से इफेक्ट कर सकती है, जगा सकती है, तो वो भी आएगा। तो अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपको कुछ सिंपल स्टेप्स बता रहा हूँ कैसे आप उस सेटिंग्स को करोगे और उसके बाद आपको इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस भी बताऊंगा। अभी डिटेल्ड वीडियो है तो पूरा देखिएगा। तो अब यहाँ पर जैसे आप YouTube पे जाते हो और अपने चैनल में साइन इन करते हो, तो यहाँ पर साइन इन करने के बाद आप देख सकते हो कि आपको YouTube स्टूडियो में जाना है, क्लिक करना है। YouTube स्टूडियो में जाने के बाद आपको दोस्तों यहाँ पर जब आप YouTube स्टूडियो में जाओगे आओगे तो नीचे लेफ्ट हैंड साइड पे आपको सेटिंग्स दिखाई देंगी, ठीक है। तो उन सेटिंग्स पे आपको जाना है। सेटिंग्स पे जाने के बाद आपको चैनल के अंदर एडवांस सेटिंग्स में जाना है। एडवांस सेटिंग्स में जाने के बाद आपको आएगा, देखिए कि यस ये जो चैनल है वो बच्चों के लिए बना है कि नहीं बना, उसके साथ साथ यहाँ पर जो कंटेंट अपलोड हो रहा है या फिर नो नहीं बना। बट मैं इसको रिव्यू करना चाहता हूँ हर वीडियो को, तो मैं आपको इसके लिए एक सलाह देता हूँ। अगर मान लो आपका एक ऐसा चैनल है जहाँ पर आपको पता है कि सारा ही कंटेंट तेरह साल से नीचे के बच्चों के लिए नहीं बना, जैसे मेरा चैनल marketingfundas एक चैनल है जो नहीं बना, तो हमने क्या कर रखा है, हमने नो कर रखा है बिकॉज हमें पता है हमारी कोई वीडियो उसके लिए नहीं बनी है, ठीक है। अब आपको भी पता होगा कि आपका कोई भी कंटेंट उससे रिलेटेड नहीं है, तो आप डायरेक्टली नो कर सकते हो। मगर आपको पता है कि सारी वीडियोस आपके उन बच्चों के हिसाब से ही बनी हुई है, तो वहाँ पर आप उसको येस कर सकते हो। तो ऑटोमेटिकली बाय डिफ़ॉल्ट अगर आपका नो है तो हर वीडियो में जब भी आप वीडियो अपलोड करोगे नो ही आएगा, और अगर बाय डिफ़ॉल्ट आपका येस है तो हर वीडियो में बाय डिफ़ॉल्ट येस ही आएगा, आपको बार बार करने की ज़रूरत नहीं है। मगर आपका अगर ऐसा चैनल है जिसमें मिक्स टाइप की वीडियोज़ हैं, ऐसा कंटेंट भी है जो बच्चों के लिए है, कुछ वीडियोज़ में बाकियों में नहीं है, तो वहाँ पर आप हर वीडियो को रिव्यू के लिए कर सकते हो। तो यहाँ पर क्या होता है कि जब भी आप वीडियो अपलोड करोगे तो वहाँ पर आपको कंफर्म करना पड़ेगा it is made for kids और नॉट. तो ये आप इस तरीके से डिसाइड कर सकते हो आपको कौन सा ऑप्शन चूज करना है। तो अब दोस्तों यहाँ पर क्या बेनिफिट्स हैं अगर आप सेट करते हो अपने जो चैनल है वो बच्चों के लिए बना है कि नहीं, अगर आप उसको सेट कर देते हो तो उसको क्या बेनिफिट्स हैं वो हम जानते हैं। तो अगर आपने सेट कर रखा है कि तो यहाँ पर आपका वॉच टाइम इंक्रीज होगा। जो बच्चे हैं वो इतनी इजीली आपकी वीडियो को छोड़ के बीच में नहीं जाएंगे। एक ह्यूज ऑडियंस आपके चैनल को मिलेगा, ये बेनिफिट्स हैं। और जो बच्चों के जो माइंड है, ठीक है, जो children's mind is very tender and it will give such information which is great then it is very easy and मतलब which is great then it is a very good time. तो दोस्तों इस बात का आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि जो बच्चों के जो दिमाग होते हैं बहुत ही मासूम होते हैं, ठीक है, कि उनको ईजिली मोल्ड करा जा सकता है किसी भी इंफॉर्मेशन के थ्रू। तो अगर उनको ये पता है कि यहाँ से एक अच्छी ग्रेट इन्फॉर्मेशन मिलती है, ठीक है, तो ऑब्वियसली वहाँ से उनका जो कनेक्शन है वो ज़्यादा जुड़ता है। इवन उनके जो पेरेंट्स वगैरह भी उस तरीके के चैनल्स देखने के लिए उनको अलाउ करते हैं। तो ये गुड बेनिफिट्स हैं अगर आपका कंटेंट बच्चों के लिए है और आप करते हो yes it is made for kids, ये उस कंडीशन के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, तो अब हम बात करते हैं डिसएडवांटेजेस के बारे में। अगर आपने कर रखा है चैनल कि it is made for kids, ठीक है, तो क्या आपको डिसएडवांटेजेस भी मिलते हैं साथ में। तो दोस्तों जो सब ये मैं आपको एक एक करके समझाता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो ऑटो प्ले का बटन होता है होम पे जो आता है वो अवेलेबल नहीं होगा आपके चैनल पे। कार्ड्स एंड स्क्रीन्स जो होते हैं, I card and screen, वो अवेलेबल नहीं होंगे, वो आप नहीं लगा सकते वीडियोस पे। वीडियो पे वाटर मार्क्स आपका आप यूज़ नहीं कर सकते। अगर कुछ एडवांटेजेस आपको मिल रहे हैं जो मैंने आपको पहले वाली स्लाइड में बताए, तो कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं जो आपको साथ में आते हैं, ठीक है। चैनल मेंबरशिप्स आप नहीं दे सकते, ठीक है। कमेंट्स का ऑप्शन नहीं होता है, ठीक है, जो चैनल बच्चों के लिए होते हैं। डोनेशन का बटन नहीं होता है, बच्चे से डोनेशन आप नहीं मांग सकते हो। और like dislike video on YouTube music के ऊपर वो ऑप्शन नहीं होता है, ठीक है। तो इसलिए ये जो चीज़ें हैं ये एक तरीके की नॉर्मल YouTube चैनल में डिफ़र हो गई, क्योंकि ऐसा आपको नहीं मिल रहा जो एक नॉर्मल YouTube चैनल में आपको मिलता, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं और कुछ और डिसएडवांटेजेस के बारे में जानते हैं, जैसे कि यहाँ पर हम देख सकते हैं लाइव चैट का या लाइव चैट डोनेशंस का ऑप्शन नहीं मिलेगा। मर्चेंडाइजिंग और टिकटिंग, मर्चेंडाइजिंग मतलब आप कुछ सेल कर रहे हो अपने ब्रांड वगैरह या कुछ भी प्रोडक्ट्स वगैरह, वो आप नहीं कर सकते हो। नोटिफिकेशन बेल आइकन का ऑप्शन नहीं मिलेगा। पर्सनलाइज्ड एडवर्टीजमेंट का ऑप्शन नहीं है। Playback in the mini player वो आपको नहीं मिलेगा। सुपर चैट सुपर स्टिकर्स नहीं मिलेंगे। Save to playlist and save to watch later option नहीं मिलेगा। पोस्ट एंड स्टोरीज का नहीं मिलेगा। तो देख रहे हो दोस्तों कि एडवांटेजेस हैं, मगर बहुत सारे डिसएडवांटेजेस भी मिलते हैं अगर आपका चैनल made for kids है तो। तो दोनों चीज़ें कहीं ज़्यादा बेनिफिशियल है, कुछ वहाँ पर आपको दिक्कत है, बट जैसी आपकी कैटेगरी है उसके हिसाब से आपको बेनिफिट मिलता ही है अगर आप काम करोगे। अगर आपका कंटेंट अच्छा है तो लोगों को सराहा, उस लोगों के द्वारा वो अपनाया जाएगा, लोग उसको देखेंगे, जिससे ज़्यादा देखेंगे आपकी पॉपुलैरिटी होगी तो आपका बिजनेस ग्रो होगा ही होगा। तो दोस्तों इस तरीके से मेरा अगर आप ओपिनियन पूछो कि ये सही है या गलत है, तो मैं आपको यही बताऊंगा कि इसमें सही गलत का कोई बात ही नहीं आती। यहाँ पर अगर आप एक यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पे हो और आप एक क्रिएटर हो तो वहाँ पर आपको यूएस के लॉज को फॉलो करना पड़ेगा और उसमें अगर आपका चैनल बच्चों पे स्पेसिफिक है, रिलेटेड है, ठीक है, तो आपको वो मेंशन करना ही पड़ेगा, ठीक है। और अगर आपका नहीं है तो भी मेंशन करना पड़ेगा कि नहीं है। तो इसमें कोई ओपिनियन नहीं है, तो जो पॉलिसी है उसके थ्रू आपको चलना ही पड़ेगा। तो इसलिए आप अपने चीज़ों को कि मेरे पे इतने सारे बैन लग जाएंगे, ये सारे फीचर्स मेरे को नहीं मिलेंगे तो मैं ये नहीं करता हूँ, अगर आपने ये नहीं करा और यूट्यूब का जो सर्वे रिव्यू होता ही रहता है रेगुलर बेसिस पे और उनको दिखा या पता लगा तो आपका चैनल बंद हो सकता है या स्ट्राइक आ सकती है या आपको पेनल्टी लग सकती है। तो उन चीज़ों से बचो। जो लॉ है वो सबके लिए, सबके हिसाब से बने हैं, सबके लिए बेटरमेंट के लिए बने हैं, उनको फॉलो करो। और उम्मीद करता हूँ कोपा के जो लॉ की डिटेल्ड जानकारी आज आपको मिल गई होगी, इसके हिसाब से आप अपने फर्दर डिसीजंस ले सकते हो। थैंक यू दोस्तों।